हलो दोस्तों, वेलकम टू माई चैनल, सो आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने जा रहे हैं Realme का Earbird, Realme Bird Wireless, सो ये एक ऐसा updated आया हुआ है Realme का, जो बहुत ही अच्छा प्राइस मुझे लगा है जो 17992 का इसमें quality आप देख सकते हैं, magnetic control है, 11.2 mm base है और क्या कहते हैं, 12 hour का play backup है, flexible necklace है and 5.0 Bluetooth है और sweet proof IPX4 है तो ये हमें पढ़ा है 17992 का जैसा कि हमें एजन की ये हमारे पास sleep आई है, अभी कली तो इसको हम क्या करते हैं, side में रखते हैं, इसको open करते हैं, देखते हैं क्या है तो यहां पर देख रहे होंगे कि इस तरीके का कुछ interface आपको मिलता है पहले इस डिबबे में तो ये हमारे पास कह सकते हैं कि green color का हमने खरीदा था, तो इसमें कहते हैं ये जो necklace जैसा है तो मैं निकाल लेता हूँ इसे, वो बहुत soft है और बहुत ही मुलायम है, ये विकुल ऐसा लग रहा है कि गले में अराम से set हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत भी नहीं करेगा, ये पूरी जो है rubber जैसी लगी हुई है और यहाँ पर हमें battery मिलती है, battery इसकी है कुछ, 12 hour का play backup है, तो इसके अंदर manual रखा होगा, इसको side रखते हैं दो मैं के लिए manual, okay, यहाँ पर है, so इसके अंदर और कुछ नहीं है, तो इहाँ पर इसके अंदर manual दो extra earbud मिलते हैं, जो अगर आपका ये खराब हो जाता है, तो आप यहाँ पर दो extra earbud लगा सकते हैं, और यहाँ पर एक realme की charging cable, मिलती है, जो yellow color में है, internal face, तो इसे भी side रखते हैं, और यह रहा हमारे पास user manual, तो user manual को हम भी side रखते हैं, और देखते हैं इसका connection कैसा होगा, तो यह, इसमें क्या होता है, यह magnetic portion है, तो यहाँ सर, magnetic जब आप लगाएंगे, magnet को on करेंगे, तो यहाँ पर एक automatic light चलेगी, औ और यह अगर आप बंद कर देते हैं, यह आप connect कर देते हैं, तो यह automatic connect off हो जाएगा, यह red बटन जला, red light जली है, इंडिकेट की है, तो यहाँ पर यह off हो चुका है, और जैसे हम यह magnet को हटा देंगे, तो यहाँ पर देखेंगे कि blue color की indicate करेगी, यह red, और यह blue, तो अब इ पहले हम Bluetooth on करेंगे, और अब लेबल सर्च में सर्च करेंगे इसे, थोड़ा सा time लगेगा लेकिन आपको धैरे बनाते हुए से सर्च करना है, तो यहाँ पर देख रहे होंगे कि real me bird wireless आ चुका है, यहाँ इसे हम क्लिक करेंगे और यह हमारा pair connection हो जाएगा, connection होने के बाद इसमें सबसे अच्छी जो quality मुझे लगी है, वो इसकी base quality लगी है, जो यहाँ पर आपको, मैं दिखाता हूँ, तो यहाँ पर मैं NCS के कुछ गाने play कर रहा हूँ, जो इसके base quality पर, मैं अपने earphone, mic के पास लेके जा रहा हूँ, तो अगर आपको यह video अच्छी लगी हो, तो like कर दीजेगा, share करिएगा, और रही बात इसके review की, तो मैं से 5 में से कम से कम 4 तो देऊँगा, इस 4.5 तक, और बहुत ही अच्छा year बढ़ है, 1799 में, बिल्कूल, और आप इसी video को like करिएगा, share करिएगा, और comment करिएगा, थैंक्यू, ओके, थैंक्यू,